नमस्कार, botany student यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Cell Division in Oedogonium के बारे में। Oedogonium हमारे पास फ्रेश वाटर में ग्रो होने वाला एक Algae है, जिसकी प्लांट बॉडी हमारे पास मल्टी सेलुलर और फिलामेंटस है। ये हमारे पास है Oedogonium का एक फिलामेंट। Oedogonium हमारे पास जो है वो फ्रेश वाटर में ग्रो होता है, या तो ये किसी सबमर्ज जो हमारे पास एक्वेटिक प्लांट है उनके ऊपर ग्रो होगा, क्योंकि ये एपिफेटिक प्लांट है हमारे पास, ठीक है, दूसरे जो प्लांट होते हैं उनके ऊपर ज़्यादातर ग्रो होता है, या फिर किसी स्टोन के ऊपर ये ग्रो होता है। अब जो हमारे पास Oedogonium का फिलामेंट है वो एक सबस्ट्रेटम यानी कि किसी भी चीज़ के साथ जो है अटैच्ड होगा, उसका जो सबस्ट्रेटम है वो उस सेल को, जो सबसे नीचे वाला सेल होता है उसको हम बोलते हैं वेसल सेल या फिर होल्ड फास्ट, जो कि राइजॉइडल सेल की मॉडिफिकेशन है, उससे बनता है होल्ड फास्ट। अब जो हमारा ये फिलामेंट है Oedogonium का, ये कम्प्लीटली जब ये ग्रो होता है तो इसकी ग्रोथ किसके द्वारा होती है? Cell Division के द्वारा। सारे के सारे सेल जो Oedogonium के हैं फिलामेंट के वो डिवाइड करते हैं, सिवाय होल्ड फास्ट के। होल्ड फास्ट या वेसल सेल जो है वो डिवाइड नहीं करता है। और ग्रोथ किससे होती है फिलामेंट के? Cell Division से। अब जो Cell Division है Oedogonium में, वो इसका एक काफ़ी पेक्यूलियर फीचर है जो कि बाकी Algae से Oedogonium को काफ़ी अलग बनाता है। अब बात करते हैं कि Cell Division होता कैसे है Oedogonium में। सबसे पहले हमारे पास ये सेल है Oedogonium का, जिसमें हमारे पास एक न्यूक्लियस प्रेजेंट है। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे थ्री लेयर्स हैं। जो भी Oedogonium का सेल होता है उसमें थ्री लेयर्स प्रेजेंट होती हैं। जो हमारे पास इनर वाली होती है वो सेलुलोज की होती है, मिडल पैक्टिन, आउटर चाइटिन की है। जो वॉल्स हैं, सेल वॉल्स Oedogonium की काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब हमारे पास सबसे पहले जो न्यूक्लियस है वो शिफ्ट होगा लेटरल पोजीशन से सेंटर में। उसके बाद जो इसकी लेयर है, सबसे पहली इनर वाली सेलुलोज की बनी हुई है, वहाँ पे रिंग की फॉर्मेशन होगी। ये सेप्टम है, सेप्टम के बिल्कुल नीचे अपर सेप्टम बोलते हैं इसको। अपर सेप्टम के जो बिल्कुल नीचे हमारे पास रीजन है वहाँ पे रिंग की फॉर्मेशन होगी, इनर जो सेलुलोज की वॉल है वहाँ पे, ठीक है। थर्ड स्टेप में हमारे पास क्या हो रहा है, अब जो ये सेलुलोज की वॉल है ये थिक हो जाएगी, जो रिंग बनी है हमारे पास ये रिंग थिक हो जाएगी, ठीक है। और न्यूक्लियस का साइज बढ़ जाएगा, न्यूक्लियस इनलार्ज हो जाएगा और माइटोटिक डिवीजन हो रही है हमारे पास यहाँ पे, ठीक है। और ये जो हमारे पास बीच में लाइन है ये है हमारे पास ब्रोकन रीजन, जहाँ से ये जो सेल है ये डिवाइड होगा, ठीक है। तो ये ब्रोकन वॉल है, इसको हम रप्चर वॉल बोल सकते हैं, ठीक है, जो टूटने वाली है, अभी तक टूटी नहीं है। और इस जगह से हमारे जो दो सेल हैं, जो ये दो न्यूक्लियस हैं, ये अलग-अलग सेल में कन्वर्ट हो जाएँगे। अब फोर्थ पोजीशन में हमारे पास क्या हो जाता है, जो फोर्थ स्टेप है वहाँ पे हमारी जो ये, अ, इनर जो सेल वॉल है, हमारी रिंग है जो हमारे पास, ये इसका साइज़ इनलार्ज हो रहा है, ठीक है। जो ये रिंग है इसका साइज़ बढ़ रहा है, जिस वजह से हमारी जो आउटर और मिडल वॉल है वो रैप्चर हो रही है, वो यहाँ से टूट रही है, ठीक है। उनके टूटने की वजह से यहाँ का रीजन खाली हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पे सेप्टम की फॉर्मेशन हो रही है, ये एक सेप्टम ऊपर है, एक सेप्टम नीचे है और एक मिडल सेप्टम बन रहा है जहाँ से ये दोनों के दोनों सेल अलग होंगे, ठीक है। ये सेप्टम आ गया और ये हमारे पास न्यूक्लियस वन, न्यूक्लियस टू आ गया और ये जो हमारी वॉल है आउटर और मिडल ये रैप्चर हो चुकी है फोर्थ स्टेप में। फिफ्थ स्टेप में हमारे पास क्या हो रहा है कि जो हमारी यहाँ से वॉल रैप्चर हुई है उनका मटेरियल, वॉल सिर्फ इस पोजीशन से लेके यहाँ तक रैप्चर हुई है, नीचे नहीं टूटी है जो हमारी वॉल है और ना ही ऊपर ये वॉल टूटी हुई है। यहाँ पे जो मटेरियल है इसको हम लोग बोलेंगे कैप। जो ब्रोकन पीस हमारे पास बचे हुए हैं जो अटैच रहेंगे, ठीक है, as a form of cap, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारे पास कैप। सिक्स स्टेप में हमारे पास जो सेप्टम है, अब सेप्टम जो शिफ्ट होगा अपर तरफ को, ठीक है। सेप्टम जो उस जगह पे जाएगा जहाँ पे हमारी वॉल रैप्चर होनी है, ठीक है, जो ये लाइन मैंने पहले बताई थी। अब यहाँ पे जो हमारी वॉल्स थी यानी कि आउटर और मिडल जो टूटी हुई थी, ठीक है, ब्रोकन, उनको वो फिर से न्यू वॉल्स की फॉर्मेशन होगी। यहाँ पे नई जो वॉल्स हैं आउटर और मिडल वो आ जाएंगी यहाँ पे दोनों तरफ को। इसके इनलार्ज होने की वजह से वो टूटी थी, अब वो फिर से यहाँ पे न्यू बन जाएंगी और ये और इनलार्ज हो जाएगा। अब जो सेप्टम है ये कंटिन्यूसली ऊपर को शिफ्ट हो रहा है, यहाँ पे वॉल की फॉर्मेशन हो रही है आउटर और मिडल वॉल यहाँ पे बन चुकी है और ये इनर थी जो कि सेलुलोज की बनी थी, बाकी नीचे वॉल सेम रहेंगी। और जो हमारा लास्ट स्टेप है उसमें ये जो सेप्टम है ये कम्प्लीटली आ जाएगा उस रीजन में जहाँ से वॉल को रैप्चर होना है, ठीक है, जहाँ से ये पूरी की पूरी तरह से टूटेगी। यहाँ पे हमारे पास फिर से तीनों की दोनों आउटर, मिडल और इनर वॉल बन चुकी है। जो ऊपर वाला सेल है जिसमें हमारे पास कैप होती है वो हो जाता है हमारा कैप सेल या डॉटर सेल भी बोल सकते हैं, ठीक है। ये कैप कैसे बनी थी, क्योंकि वहाँ पे जब इसकी डिवीजन हो रही थी उस टाइम पे जो हमारे पास पुरानी आउटर और मिडल लेयर थी वो टूटी थी, तो उनका मटेरियल से हमारे पास कैप बनी थी और ये नई मटेरियल हमारे पास नई वॉल्स आई हैं। ये अपर वाला बन गया डॉटर सेल और नीचे वाला बन गया मदर सेल, ठीक है। इस तरह से जो फिलामेंट है Oedogonium का वो डिवाइड होता है, फिलामेंट जो है वो Cell Division होती है फिलामेंट में। अब जब फर्दर एक तो हमारे पास एक सेल से दो सेल बन चुके हैं, ठीक है, मदर सेल आ गया, डॉटर सेल आ गया। अब जब फर्दर डिवीजन होगी फिर से जो डॉटर सेल है वो इसी तरह से डिवाइड करेगा, वही सेल डिवाइड करेगा जिसमें कैप प्रेजेंट होती है, ठीक है। अब ये जो डॉटर सेल है ये फिर से डिवाइड करेगा और बहुत सारे सेल बनाएगा। इस तरह से ग्रोथ होती है Oedogonium में। तो ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने देखा Cell Division in Oedogonium के बारे में। इसी के साथ हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। I hope आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.